हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बिना चीज़ का white sauce pasta. इसमें हम किसी भी प्रकार के चीज़ या कोई भी हाई रिच चीज़ों को यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं। ये पास्ता मैंने पहले से बॉयल करके रख लिया था और चलिए अब बनाते हैं अपना वाइट सॉस। तो वाइट सॉस बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया हुआ है और पैन में हम डालेंगे दो चम्मच बटर। दो चम्मच बटर डालेंगे, उसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे और उसके बाद हम उसमें डालेंगे दो चम्मच मैदा। तो हम जितना ही बटर डालेंगे उतना ही मैदा डालेंगे। मैदा और बटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक अच्छी सी खुशबू आने तक भून लेंगे। और अगर हाँ आपको बटर थोड़ा सा कम लग रहा है तो आप बीच में बटर थोड़ा सा ऐड और कर सकते हैं। तो इसे हम ऐसे ही चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट तक। तो मुझे इसमें थोड़ा सा बटर कम लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा बटर और डाला है और एक लहसुन की कली डाली है, क्योंकि लहसुन से फ्लेवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही अच्छा आता है। और इसलिए मैंने, अगर आप चाहें तो डालें और नहीं चाहें तो नहीं डालें। तो मैदा हमारा अच्छे से भुनने के बाद मैंने इसमें डाला है आधा ग्लास दूध और उसे हम अच्छे से चला लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने। एक मिनट तक इसे चलाते हुए ऐसे ही भूनेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये थिक होना शुरू हो गया है। मुझे दूध थोड़ा और कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा दूध इसमें और ऐड कर दिया है और इसे एक उबाल आने तक पकाएंगे। तो ये देखिए मेरा white sauce pasta थिक हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो। उसके बाद हम डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, white sauce pasta हमारा आलमोस्ट बनके रेडी हो चुका है। और हाँ, अगर आपको चीज़ डालना है तो आप इसी स्टेज पे इसमें चीज़ डाल सकते हैं। मैं बिना चीज़ का बना रही हूँ तो मैंने इसमें चीज़ नहीं डाली है। आप चाहें तो इसमें क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं चीज़ की जगह पे, तो मैंने इसमें दोनों का यूज़ नहीं किया हुआ है। तो सॉस हमारा रेडी है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने बॉयल किए हुए पास्ता।
दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट तक इसे हम स्लो फ्लेम पे चलाते हुए पका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लग रहा है ना एकदम क्रीमी सा white sauce pasta और सब पास्ता हमारा बन के रेडी हो चुका है। इसे हम सर्व कर लेते हैं प्लेट में। ये देखिए हमारा white sauce pasta एकदम बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स बताइएगा अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you thank you so much.